नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक आपका abhishek tutorial पे स्वागत करता हूं। बिहार बोर्ड को ये हो क्या गया है, पहले इंटर और अब Matric. Matric और इंटर का परिणाम तो जारी हो गया। इंटर का परिणाम जारी हुआ 26 मार्च को और Matric का परिणाम जारी हुआ है कल। और ऐसे में बिहार बोर्ड के जो भी परीक्षार्थी यहाँ पर वो परेशान हैं कि उनके मार्क्स जो मिले हैं, जितना उन्होंने लिखा है उतने नहीं मिले हैं। यानी छात्र बिल्कुल परेशान हैं कि उनके पास जो मार्क्स आए हैं, किसी को ऑब्जेक्टिव के मार्क्स मिले हैं सिर्फ, तो किसी को जितना लिखा गया है उसके अनुरूप मार्क्स नहीं मिले हैं। छात्रों का कहना है कि यहाँ पर जो कॉपी जांच हुई है वो ठीक से नहीं हुई है, उनको सही मुताबिक यहाँ पे मार्क्स नहीं मिले हैं। पूरी वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, सब कुछ यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ कि आखिर क्या गड़बड़ हुआ है। चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर दें ताकि बिहार बोर्ड की हर अपडेट आपको मिलती रहे। साथ ही साथ इस वीडियो को अधिक से अधिक लाखों लोगों तक शेयर करें ताकि सभी तक ये बात पहुंचे कि आखिर यहाँ पे छात्र फेल हो रहे हैं तो उसके पीछे छात्र की गलती नहीं, बिहार बोर्ड की कैसे गलती हो रही है, यहाँ पर सभी को जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए आप सभी इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। जितने लोग देख रहे हो, एक लोग एक बार ज़रूर ज़रूर शेयर करो, ठीक है। जितने लोग भी देख रहे हो सभी शेयर करो। पहले तो छात्र टेंशन में थे कि रिजल्ट कैसा आएगा, रिजल्ट कब आएगा। लगातार जब से एग्ज़ाम देते हैं छात्र टेंशन में रहते हैं, जब तक रिजल्ट नहीं आ जाता है तब तक टेंशन में रहते हैं। कुछ छात्र जो होते हैं बिल्कुल कॉन्फिडेंस में होते हैं, एग्ज़ाम जब अच्छा चला गया है तो उन्हें भरोसा होता है अपने ऊपर, एग्ज़ाम अच्छा गया है तो मार्क्स तो अच्छे आएंगे ही आएंगे, बिल्कुल खुश खुश होते हैं। रिजल्ट के दिन थोड़ा सा दिल घबराया रहता है और ऐसे में रिजल्ट का इतना बुरा आ जाना अचानक से छात्रों को शॉक्ड कर देता है। यानी जो अच्छा बना कर आए हैं, जो बहुत अच्छा बना कर लाए हैं, उन्हें उम्मीद है कि मेरे साढ़े चार सौ मार्क्स आ जाएंगे, मेरे चार सौ प्लस मार्क्स आ जाएंगे, एट्टी प्लस परसेंटेज आ जाएगा। और उनके साथ अगर धोखा हो जाए तो उनके ऊपर क्या बीतेगी वो तो वे छात्र ही बता सकते हैं कि आखिर उनके साथ हुआ क्या है। पहले इंटर में जो वही हुआ, इंटर की न्यूज़ मैं दो दिन से लगातार इसी पे बना रहा हूँ, ठीक है। भले ही कोई यूट्यूबर बनाए या ना बनाए, लेकिन मैं छात्रों के साथ लगातार बना हुआ हूँ कि उनके मार्क्स जो है लगातार कम रहे हैं। यानी जो पढ़ने वाले छात्र हैं उनको मार्क्स तो मिले ही नहीं, यानी कि जो कभी तैयारी नहीं किए हैं उनके मार्क्स बहुत बढ़ा बढ़ा कर दिए गए हैं और जो तैयारी किए गए हैं उन्हीं के मार्क्स कम हैं। अनअकैडमी पे चल रहा है bumper offer for NEET UG 2022 के लिए। अगर आज कोई भी सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको 2022 तक के लिए फ्री सब्सक्रिप्शन मिल जाता है। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, रेफरल कोड abhishek tutorial डालें और आज ही इनरोल हो जाए। साथ ही अनअकैडमी लेकर आ गया है NEET 2021 revision batch for 90 days, यानी 90 दिनों में आपकी पूरी तैयारी कराई जाएगी इंडिया के टॉप एजुकेटर के द्वारा, जो कि शुरू हो रहा है 3 अप्रैल से। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आज ही इनरोल करें, रेफरल कोड abhishek tutorial डालें।
साथ ही साथ अर्ली इंस्टीट्यूट बैच जो कि है नीट 2022 के लिए शुरू हो रहा है सेवेंथ अप्रैल से। अगर आपका सपना है 2022 में नीट क्रैक करने का तो ये मौका बिल्कुल मत छोड़ना। फ़ी की बात कर तो अगर आप दो सालों का कोर्स लेते हैं तो मात्र आपको 56,000 लगता है और एक महीने का 7,000 लगता है। तीन महीने का अगर 17,500 में लेते हैं तो आप यहाँ पे 31 जुलाई तक इनरोल हो जाते हैं बिल्कुल फ्री में। तो तीन महीने का कोर्स ले मात्र आपको 17,500 लगता है। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया। अनअकैडमी पे चल रही है top classes of NEET UG by expert के द्वारा, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आज ही अनअकैडमी का लर्नर ऐप डाउनलोड करिए। साथ ही साथ अनअकैडमी देने जा रही है हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप, यानी यहाँ आप हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप लेकर भी यहाँ पे पढ़ाई कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आज ही स्कॉलरशिप के लिए इनरोल हो जाए। रेफरल कोड abhishek tutorial डालें और यहाँ पे हर वीक चल रहा है लाइव क्लास, पर डे आप फ्री क्लास कर सकते हैं, फ्री टेस्ट शेड्यूल लगा सकते हैं। आपका सारा स्क्रीन पे शो हो रहा है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आज ही इनरोल हो जाए और ये मौका बिल्कुल मत छोड़ो। बिहार बोर्ड ने दो दो गलतियां की हैं। पहली गलती समय पे एग्ज़ाम कराना, सबसे बड़ी गलती है समय पे एग्ज़ाम कराना। आखिर बिहार बोर्ड ही समय पर एग्ज़ाम क्यों करवाया? पूरे भारत में सीबीएसई बोर्ड नहीं करवाया, आईसीएसई बोर्ड नहीं करवाया, और भी जो क्षेत्रीय बोर्ड है, रीजनल बोर्ड है, बंगाल बोर्ड है, पंजाब बोर्ड है, राजस्थान बोर्ड है, ये सारे बोर्ड एग्ज़ाम क्यों नहीं कंडक्ट करवाए? बिहार बोर्ड को क्या पड़ी थी एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने के लिए? और एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ, छात्र को बिहार बोर्ड को पता तो था कि छात्र तैयारी में है नहीं, सिलेबस भी कम नहीं किया गया, सभी जगह सिलेबस कम हो गया, फिर भी अभी तक एग्ज़ाम नहीं हुआ है। सीबीएसई का ले लीजिए तो सिलेबस तो कम किया ही गया है, लेकिन अभी तक एग्ज़ाम नहीं हुआ है सिलेबस कम करने के बावजूद। बिहार बोर्ड के पास इसका जवाब है क्या? सिलेबस तो कम किया नहीं, सिलेबस भी कम नहीं किया और एग्ज़ाम भी ले लिया। अब छात्र करे तो क्या करें, मजबूरी है, एग्ज़ाम तो देना पड़ेगा। अब ऐसे में एग्ज़ाम तो दे दिए, जितनी भी तैयारी थी फिर भी रात दिन तैयारी की, जो भी उनके पास पाँच महीना छः महीना जो भी मिला उसमें रात दिन तैयारी करके एक छात्र जो है अच्छे से एग्ज़ाम देता है, पूरा मेहनत कर कर रात दिन तैयारी करता है, चाहे वो ऑनलाइन पढ़कर या क्वेश्चन बैंक से रट्टा मारकर या मॉडल पेपर से पढ़कर, कैसे भी कर कर वो तैयारी करता है फाइनली और एग्ज़ाम देता है और एग्ज़ाम उसका अच्छा भी चला जाता है। अब आती है रिजल्ट की बारी। छात्र बिल्कुल खुश होता है कि चलो एग्ज़ाम तो अच्छा गया है, रिजल्ट तो अच्छा आ ही जाएगा, लेकिन उसके साथ होता बहुत बुरा है। उसके साथ पड़ोस में पढ़ने वाला लड़का या पड़ोस में पढ़ने वाली लड़की जो कभी उतने अच्छे से पढ़ाई नहीं की, उनके मार्क्स आ जाते हैं बहुत अच्छे।
और जो लड़का इतना मेहनत किया था रात दिन, उनके मार्क्स आ जाते हैं कम। अब ऐसे में जो उसके पेरेंट्स होंगे उनके ऊपर क्या प्रेशर डालेंगे? ये लड़का पढ़ता नहीं था, मोबाइल लेकर सारा दिन वीडियो देखता रहता था। पेरेंट्स तो यही समझेंगे ना। तो छात्र की जो मनोस्थिति क्या हो गई है वो तो एक छात्र ही समझ सकता है, छात्र का दर्द, ठीक है। लेकिन जो इस बात को समझ नहीं सकते, सिर्फ टाइम पर एग्ज़ाम ले रहे हैं, टाइम पे रिजल्ट जारी कर रहे हैं, छात्र का क्या हो रहा है, छात्र का भविष्य क्या हो रहा है, छात्र किधर जा रहे हैं, छात्र रो रहे हैं या बिलख रहे हैं, उनके दिल पर क्या बीत रही है, इससे शायद किसी को मतलब नहीं है। इतना बुरा रिजल्ट छात्र देख सकते हैं, यहाँ पे रिजल्ट में परसेंटेज भी कम गया है, यानी हर साल से रिजल्ट बुरा हुआ है। रिजल्ट तो ख़राब होना ही था, छात्र तैयारी में थे नहीं, रिजल्ट तो बुरा होना ही था, लेकिन आप टाइम पर परीक्षा ले लिए, इसमें आपकी भी तो गलती है। सोचना चाहिए था ना, छात्र तैयारी में नहीं है, आप एक महीना का टाइम बढ़ा सकते थे, दो महीना का टाइम बढ़ा सकते थे। ऐसे भी अभी तो एडमिशन होने जा रहा ही नहीं रहा है। जब तक सीबीएसई का एग्ज़ाम नहीं हो जाएगा, आगे एलेवेंथ का एडमिशन हो या ट्वेल्थ जो पास किए हैं ग्रेजुएशन में एडमिशन हो, जब तक सीबीएसई एग्ज़ाम नहीं करवा लेती या प्रमोट कर ले या कैसे भी कर ले, जब तक वो फाइनल रिजल्ट जारी नहीं कर देती है, आप एडमिशन तो शुरू करेंगे नहीं। तो दो महीना इन्हें बैठा कर रखने से अच्छा था दो महीने का टाइम का टाइम बढ़ा देते, ये अच्छा होता, छात्रों को तैयारी करने का टाइम मिल जाता। खैर इस बात को छोड़िए, लेकिन जो जितना लिखा है उनके मार्क्स तो अच्छे से मिलने चाहिए। जल्दबाजी में कॉपी जांच हो गई है, छात्र को अच्छे मार्क्स मिले नहीं हैं। और ये मैं नहीं कर रहा, ये लाखों छात्रों का कमेंट है। कमेंट खुद गवाही होता है। कमेंट में एक छात्र गलत बोल सकता है, दस छात्र गलत बोल सकता है, लेकिन हजारों लाखों की संख्या में छात्र गलत नहीं बोल सकते। तो जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, कमेंट करके बताएं उनके साथ हुआ क्या है। अधिक से अधिक कमेंट करें। अगर आप बिहार बोर्ड को चाहते हैं कि आपके साथ गलत हुआ है, अपना जाहिर करना चाहते हैं, तो कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, जितना कमेंट करना है कर सकते हैं। और वीडियो को लाखों लोगों तक शेयर करें, ये आपके हक की बात है, हक छोड़ना नहीं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thanks for watching this.